दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, बीपीएससी पेपर लीक मामले में ईओयू की बड़ी कार्रवाई, मजिस्ट्रेट व प्रिंसिपल समेत चार गिरफ्तार। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग के सड़सठवें संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के पेपर लीक मामले में वीर कुंवर सिंह कॉलेज से जुड़े चार व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया है। इस सेंटर पर परीक्षा के दौरान हंगामा भी हुआ था। कॉलेज के प्राचार्य योगेंद्र प्रसाद सिंह और वहां के प्रतिनियुक्त मजिस्ट्रेट सह बड़हरा के प्रखंड विकास पदाधिकारी यानी कि बीडीओ जयवर्धन सिंह गुप्ता के अलावा कॉलेज के दो लेक्चरर को भी गिरफ्तार किया गया है। प्रश्न पत्र लीक के विशेष जांच दल द्वारा गिरफ्तारी की यह पहली कार्रवाई की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीपीएससी प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा रविवार को हुई थी। परीक्षा शुरू होने से सेट सी का प्रश्न पत्र लीक हो गया था। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी अपनी परीक्षाओं में बड़ा बदलाव करेगा, यूपीएससी के पैटर्न पर परीक्षा लेने की तैयारी। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग अपनी परीक्षाओं में बड़ा बदलाव करेगा। भविष्य में परीक्षाओं पर कोई सवाल नहीं उठे, प्रश्न पत्र लीक या वायरल ना हो, इस पर कार्य किया जाएगा। जल्द इसके लिए एक कमेटी बनेगी। बीपीएससी की परीक्षा संघ लोक सेवा आयोग के पैटर्न पर ले जाने की तैयारी है। संभव है कि जिस सड़सठवीं की प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक हुआ है, उसकी जब दोबारा परीक्षा ली जाए तो उसमें नए बदलाव को लागू किया जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यूपीएससी की तरह बड़ी परीक्षाओं में सभी परीक्षा केंद्रों पर जैमर लगाए जाएंगे। इसके अलावा सीसीटीवी कैमरे का प्रबंध किया जाएगा। केंद्रों पर जैमर लगने से मोबाइल काम ही नहीं करेंगे और प्रश्न पत्रों को वायरल करना संभव नहीं होगा। वर्तमान में बीपीएससी की परीक्षाओं में जैमर का इस्तेमाल बहुत कम होता है, जिसकी वजह से पेपर वायरल होने का खतरा बना रहता है। इसके अलावा एकेडमिक स्तर में भी कुछ बदलाव किए जाने की तैयारी है। प्रशासनिक स्तर पर भी बदलाव होंगे। प्रत्येक जिले में परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे। बड़ी खबर, बिहार में बिजली संकट गहराया, 2000 मेगावाट कम हुई सप्लाई। जी हाँ, पिछले कुछ दिनों से बिहार को भीषण गर्मी से भले ही राहत मिली हो, लेकिन बिजली संकट इसके बावजूद बिहार में गहराता जा रहा है। चक्रवर्ती तूफान पानी की वजह से बिजली व्यवस्था पूरी तरह से प्रभावित हुई है। रविवार से अगर तुलना की जाए तो सोमवार को पूरे बिहार में लगभग 2000 मेगावाट तक कम बिजली सप्लाई हुई। इसका सबसे ज्यादा असर उत्तर बिहार के जिलों पर हुआ है। प्रदेश के ग्रामीण इलाकों के साथ साथ कई शहरों में भी 10 से 12 घंटे तक बिजली गायब रही है। कंपनी अधिकारियों के अनुसार आसानी के बीच कई जिलों में बारिश हुई है। कुछ इलाकों में तार पोल गिर गए हैं, इस कारण बिजली आपूर्ति बाधित हुई है। कंपनी ने सावधानी बरतते हुए बिजली आपूर्ति बंद कर दी है। इसका असर यह हुआ कि जहां 8 मई को बिहार में अधिकतम 5822 मेगावाट बिजली आपूर्ति हुई थी, वह 9 मई को घटकर 3722 मेगावाट तक आ पहुंची है।
अगली बड़ी खबर, कोइलवर पुल का उद्घाटन 14 मई को होगा। नितिन गडकरी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से करेंगे शुभारंभ। जी हाँ, सड़क और पुल निर्माण के क्षेत्र में बिहार के लोगों को एक और तोहफा मिलने जा रहा है। राजधानी पटना से शाहबाद होते हुए उत्तर प्रदेश आना जाना अब और आसान होगा। पटना और भोजपुर को जोड़ने वाला सोन नदी पर बना कोइलवर पुल का दूसरा यानी डाउन स्ट्रीम लेन भी बनकर तैयार हो गया है। चौदह मई को इस लेन का उद्घाटन केंद्रीय सड़क एवं परिवहन राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से करेंगे। इस पुल का अप स्ट्रीम वाला लेन 10 दिसंबर 2020 को ही चालू हो चुका है। वही अगली बड़ी खबर, बिहार में पुल गिरने की वजह सुनकर हैरान रह गए नितिन गडकरी, जानिए क्या है मामला। जी हाँ, बिहार के सुल्तानगंज से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसके सुनकर केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी हैरान रह गए। अगवानी घाट तक गंगा नदी पर सड़क पुल बन रहा था, जिसका एक हिस्सा 29 अप्रैल को आंधी के दौरान गिर गया था। इस मामले की जांच को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी को उनके सचिव ने बताया कि पुल तेज हवा और धुंध के कारण गिर गया था। यह सुनकर नितिन गडकरी चौंक गए। उन्होंने खुद इसकी जानकारी नई दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान दी है। नितिन गडकरी ने चौंकते हुए कहा कि हवा और धुंध की वजह से पुल कैसे गिर सकता है। गडकरी को इस जांच रिपोर्ट पर शक है। उन्होंने कहा कि एक आईएएस अधिकारी इस रिपोर्ट पर कैसे विश्वास कर सकता है। उसका मानना है कि पुल हवा से नहीं गिर सकता है, इसका कारण कुछ और होगा। अगली बड़ी खबर, 21 जिलों में 15 मई को होगा सीडीपीओ की परीक्षा, पेपर लीक के बाद एंट्री टाइम में परिवर्तन। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोग की सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक होने से परीक्षा प्रणाली में सुधार किया गया है। प्रश्न पत्र लीक की घटना से सबक लेते हुए बीपीएससी ने 15 मई को आयोजित होने वाली बाल विकास परियोजना पदाधिकारी परीक्षा को लेकर बड़ा निर्णय लिया है। अब परीक्षार्थी को परीक्षा हॉल में परीक्षा शुरू होने से 15 मिनट पहले तक ही एंट्री मिलेगी। निर्धारित समय के बाद किसी भी परिस्थिति में परीक्षार्थियों को एंट्री नहीं दी जाएगी। अगर परीक्षा 12 बजे से शुरू होगी तो परीक्षार्थियों को ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट तक ही केंद्र के अंदर प्रवेश दिया जाएगा। सोमवार को आयोग के चेयरमैन आर के महाजन की अध्यक्षता में 15 मई को होने वाले सीडीपीओ परीक्षा से जुड़े जिले के अधिकारियों के साथ बैठक में इसकी जानकारी दी गई है। सीडीपीओ परीक्षा 21 मई को होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में जातीय जनगणना पर गरमाई राजनीति। तेजस्वी ने नीतीश कुमार को दिया अल्टीमेटम, कहा बहत्तर घंटे के अंदर सीएम अपना स्टैंड साफ करे। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जातीय जनगणना पर अगले बहत्तर घंटे में अपना स्टैंड साफ करे। अब इसमें देरी बर्दाश्त नहीं की जा सकती है। मंगलवार को पार्टी ऑफिस में पत्रकारों से बातचीत के दौरान तेजस्वी ने कहा कि राज्य सरकार को तत्काल कैबिनेट की बैठक बुलाकर बिहार में जातीय जनगणना कराने पर फैसला लेना होगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम सड़क पर उतरने को तैयार है। तेजस्वी ने कहा कि विधानसभा से इस पर प्रस्ताव पारित हो चुका है। इससे पहले सोमवार को बिहार में जातीय जनगणना कराने को लेकर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पटना से दिल्ली तक पद यात्रा करने का ऐलान किया था।
अगली बड़ी खबर, bihar में कम हो सकती है पेट्रोल और डीजल की कीमत, सीएम नीतीश ने दिया जवाब। जी बढ़ती महँगाई को देखते हुए जनता को और राहत देने के सवाल पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि जितना राहत देना संभव है वह सब किया जाएगा। पेट्रोल और डीजल पर पिछली बार जब केंद्र सरकार ने वैट की दरों में कमी की तो उस समय ही bihar में वैट की दरों में कमी की गई थी। आगे भी अगर केंद्र सरकार टैक्स कम करने का फैसला लेती है तो राज्य सरकार भी उसे करेगी। सीएम नीतीश ने पत्रकारों के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि अभी पेट्रोल डीजल की कीमतें काफी बढ़ गई है, लेकिन कई हफ्तों से कीमतें स्थिर है। पेट्रोल डीजल की कीमतों में इजाफा होने के कई कारण है। भारत में पेट्रोल डीजल बाहर से आता है, जब बाहर से महँगा पेट्रोल डीजल आएगा तो उसका असर भी यहाँ पड़ेगा। इन सब चीज़ों पर राज्य सरकार की नज़र है। अगली बड़ी खबर, bihar में तेज हवा के साथ बूंदाबूंदी, तेरह तक 24 जिलों में आंधी पानी का अलर्ट। जी हाँ, राज्य के 24 जिलों में मौसम विभाग ने 13 मई तक आंधी पानी की चेतावनी जारी की है। इस दौरान जगह जगह पर गरज तड़क की स्थिति बनेगी। यह अलर्ट राज्य में सोमवार से ही प्रभावी है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार तूफान का आंशिक असर bihar में दिखेगा। राज्य भर में पूर्वा का प्रभाव बना हुआ है। आपको बता दें कि उत्तर bihar के पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, गोपालगंज, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया, कटिहार के जिलों में अलर्ट जारी किया गया। के पाँच जिलों के लिए भी चेतावनी जारी की गई है। यहाँ भी तेरह मई तक आंधी पानी की स्थिति बनी रहेगी। इस जिलों में भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया शामिल है। बड़ी खबर, bihar में एक और कारनामा, पुल के बाद अब पंचायत भवन ही बेच डाला, मंत्री राम सूरत राय के क्षेत्र का है मामला। जी हाँ, नीतीश सरकार के नाक के नीचे जालसाजों ने bihar में एक और बड़ा कारनामा कर दिया है। bihar में पुल चोरी होने की घटना हो या फिर रेल इंजन, इसे लेकर लगातार सुर्खियां बनती रही है, लेकिन अब सरकारी पंचायत भवन की चोरी का सनसनीखेज मामला सामने आया है। मामला bihar सरकार के मंत्री राम सूरत राय के विधानसभा क्षेत्र से जुड़ा हुआ है। यहाँ औराई प्रखंड के औराई पंचायत भवन को बेच दिया गया है। आरोप पंचायत के मुखिया और सचिव पर लगा है। इन दोनों पर आरोप है कि बुलडोजर से पंचायत भवन को तोड़कर एक एक ईंट बेच दी गई है। मामला सामने आने के बाद 29 अप्रैल को ही प्रखंड पंचायती राज अधिकारी ने इस पूरे मामले से मुखिया और पंचायत सचिव से जवाब मांगा है। बड़ी खबर, पटना में बिजली के 500 खंभों पर बल्ब लगाने की तैयारी, 25 मई से गंगा पथ होगा रोशन। जी हाँ, दीघा से एन सिन्हा के बीच गंगा पथ में सड़क का काम पूरा होने ही वाला है। सड़क पर दूसरे लेयर का अलकतरा लगाया जा रहा है। कयास लगाए जा रहे हैं कि 2 जून को इसका उद्घाटन हो सकता है। इसको लेकर निर्माण कार्य में भी गति लाई गई है। एन सिन्हा से पीएमसीएच तक एलिवेटेड रोड को फाइनल टच दिया जा रहा है। बिजली कनेक्शन के लिए छह जगहों पर ट्रांसफार्मर लगाया जा रहा है। 500 बिजली खंभा पर बल्ब लगाया जाएगा, जिससे दीघा से पीएमसीएच तक गंगा पथ जगमगा उठेगा। यह सारे काम 25 मई तक पूरे कर लिए जाएँगे। अभी सड़क के बीचों बीच बिजली का खंभा लगाया जा रहा है। सड़क के दोनों किनारे भी बिजली का खंभा लगाने की तैयारी है। छह जगहों पर ट्रांसफार्मर लगाकर बिजली का कनेक्शन दिया जाएगा।
अगली बड़ी खबर, bihar के बाढ़ ग्रस्त जिलों में एसडीआरएफ के लिए बनेंगे स्थायी सेंटर, इमरजेंसी ऑपरेशन में होगी सुविधा। जी हाँ, राज्य आपदा रिस्पांस फोर्स के लिए बाढ़ ग्रस्त क्षेत्रों में स्थायी सेंटर बनाए जाएंगे। आपदा प्रबंधन विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। ऐसा होने से जरूरत पड़ने पर त्वरित एक्शन लिया जा सकेगा। इससे जान माल की बड़ी क्षति रोकी जा सकेगी। आपदा प्रबंधन विभाग से मिली जानकारी के अनुसार फिलहाल एसडीआरएफ के चालीस चालीस जवानों के लिए इस तरह के सेंटर उत्तर bihar के बाढ़ग्रस्त जिलों में शुरू करने की योजना है। सेंटर को सभी तरह के संसाधनों से युक्त कर ऐसी जगहों पर शुरू कराया जाना है जहां से बाढ़ के दौरान ऑपरेशन चलाने में सुविधा हो। अभी बाढ़ की स्थिति में इन्हें अलग अलग शहरों में ले जाया जाता है। बड़ी खबर, bihar में बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए अब तक अस्सी हजार आवेदन, ग्यारह शहरों में होगा एंट्रेंस टेस्ट। जी हाँ, bihar में दो वर्षीय बीएड और शिक्षा शास्त्री के संयुक्त प्रवेश परीक्षा सीईटी 2022 के लिए आवेदन करने वालों की संख्या अस्सी हजार से अधिक हो गई है। सीईटी 2022 के लिए नामित नोडल विश्वविद्यालय के ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा की ओर से ऑनलाइन आवेदन 25 अप्रैल से आरंभ है। 17 मई तक ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। 9 मई की शाम चार बजे तक अस्सी हजार तीन सौ बारह अभ्यर्थियों ने अपना पंजीयन करा लिया है। इसमें मोबाइल से आवेदन करने वालों की संख्या अधिक है। आपको बता दें कि दो वर्षीय बीएड और शिक्षा शास्त्री 2022 के लिए प्रवेश परीक्षा 23 जून को होनी है। संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए आयोजन के लिए राज्य भर के ग्यारह शहरों में परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे। इसमें अब तक प्रथम वरीयता आधार पर केंद्रों के चयन के मामले में अभ्यर्थियों की पहली पसंद पटना शहर है। मधेपुरा सबसे कम लोगों ने परीक्षा केंद्र के लिए चॉइस दिया है। साथ ही शिक्षा शास्त्री के लिए अब तक तीन सौ इकहत्तर अभ्यर्थियों ने अपना पंजीयन करा लिया है। और अंत की बड़ी खबर, bihar में तीन दिनों से वेबसाइट ठप, आवासीय और जाति प्रमाण पत्र के लिए छात्र हो रहे हैं परेशान। जी हाँ, आय और जाति प्रमाण पत्र आदि के प्रमाण पत्र बनवाने के लिए सरकारी वेबसाइट बीते तीन दिनों से काम नहीं कर रही है। आरटीपीएस आवेदन के लिए वेबसाइट पिछले शनिवार से ही खोल नहीं रहे हैं और सोमवार के रात तक भी यह वेबसाइट अंडर मेंटेनेंस बता रही थी। सोमवार को अंचल सब प्रखंड कार्यालय में ऑफलाइन आवेदन करने वाले लोगों की काफ़ी भीड़ थी। आवेदनकर्ताओं ने बताया कि अगर वेबसाइट ठीक नहीं हुई तो उनके प्रमाण पत्र नहीं बन पाएंगे, तो वे परीक्षा के लिए फॉर्म नहीं भर पाएंगे। जिन छात्रों ने पूर्व में प्रमाण पत्र बनवाने के लिए आवेदन कर दिया था वे अब प्रमाण पत्र बनने के बाद भी डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। आज के लिए आपका सवाल बताए कि bihar के सुल्तानगंज में पुल गिरने का सही कारण क्या है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।